Naxalbari आंदोलन जो 50 साल पहले शुरू हुआ था और अभी तक चल रहा है, क्या है ये नक्सलवाद, जिससे कौन सी ये idelogy है जिससे सरकार अभी तक पार नहीं पा सकी है, और कौन है ये नक्सलवादी, कहाँ से शुरुआत हुई, इस पर हमारे हमसे बात करने के लिए मौजूद हैं ऋषभ।
आज़ादी के बाद भारत और और पाकिस्तान दोनों अलग अलग दिशाओं में गए हैं, इसलिए माओवाद जो आज़ादी से पहले जो नक्सलवाद शुरुआत हुई थी लगभग मतलब लेफ्ट विचारधारा की, वो आज़ादी के बाद दो अलग अलग धाराओं में बटी। भारत में अलग तरीके से रही, पाकिस्तान में वो अलग तरीके से रही। इंडिया में शुरुआत हुई, ये एक हैरानी की बात ये है कि naxal आंदोलन की शुरुआत किसानों की लड़ाई को लेकर हुई और शुरुआत करने वाला लड़का जमींदार घर से आता था। इनका नाम था charu majumdar. 1918 में charu majumdar एक जमींदार परिवार में जन्मे थे और बचपन से ही उनको जमींदारी, हैवानियत या वहशियत कहें, उससे उनको चिढ़ थी, उस चीज़ को वो पसंद नहीं करते थे। और पश्चिम बंगाल के जो जाने माने चेहरे थे, राम मोहन रॉय, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, स्वामी विवेकानंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, सबको वो ब्रिटिश ही मानते थे। वो ऐसा नहीं मानते थे कि ये लोग इंडिया के बारे में कुछ सोच रहे हैं। कॉलेज की पढ़ाई करते करते इन्होंने वो चीज़ें छोड़ दी और राजनीति में आ गए। कांग्रेस इन्होंने ज्वाइन कर लिया। बीड़ी बनाने वालों को, पश्चिम बंगाल में बीड़ी बनाने वाले बहुत थे, उनको उन्होंने संगठित करने का प्रयास किया। कुछ हद तक उनको सफलता भी मिली, लेकिन फिर उनको ये छोड़ना पड़ गया। उसी दौरान वो बाकी चीज़ें भी इंडिया में घटित होती रहीं, चुनाव हुए, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ। इसी के साथ एक पैरेलल पैरेलल विचार विचारधारा भी चलती रही, जिसमें सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, ये सारे लोग लेफ्ट आर्गुमेंट को, जो कि ऐसा माना जाता था कि किसानों का हक ज़्यादा मजबूत होना चाहिए कंपेयर टू जो कैपिटलिस्ट होते हैं, जो व्यापारी होते हैं, लेकिन इनसे एक अलग धड़ा था जो ज़्यादा एग्रेसिव होके माँगता था, वो जनतंत्र में यकीन नहीं रखता था। charu majumdar का झुकाव धीरे धीरे इन चीज़ों के प्रति होने लगा। ये जनतंत्र की शुरुआत जो हुई थी वो ब्रिटिश शासन से शुरू हुई थी और इन लोगों की नफरत ब्रिटिश शासन से ही बढ़ते बढ़ते जनतंत्र के लिए भी होने लगी। वो ऐसा मानते थे कि ये वो लोग हैं जो किसानों का भला नहीं करेंगे। charu majumdar ने कम्युनिस्ट पार्टी ज्वाइन कर ली उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस में। उसके बाद 1946 के आसपास बंगाल में एक आंदोलन शुरू हुआ जिसको कि तेभागा कहते हैं। वहाँ पे ऐसा होता था कि जब फसल पूरी होती थी तो ज़मींदार आधी फसल की कीमत वसूल लेते थे और किसानों को आधा ही मिलता था। किसानों की डिमांड ये थी कि उनको फसल की कीमत का दो तिहाई मिले, क्योंकि अपनी हड्डियाँ गलाकर वही मेहनत करते थे, और एक तिहाई टैक्स के रूप में ज़मींदारों को दे दिया जाए।
इसके खिलाफ किसानों ने आंदोलन खड़ा किया। इसको तेभागा आंदोलन कहा गया। charu majumdar इस आंदोलन में रहे, वहां पर उनको सफलता मिली। इस सफलता के बाद उनका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया। उन्होंने तय किया कि मैं पूरे देश में किसानों को ज़मींदारों के चंगुल से मुक्त कराऊंगा। तब तक देश आज़ाद हो चुका था। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, केंद्र सहित बाकी राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनी। 1948 में charu majumdar को जेल हुई, क्योंकि वो अपनी बातें कहने में, वो लोग उसी मोड में थे, आज़ादी, आज़ादी की लड़ाई, किसानों का संघर्ष। लेकिन केंद्र में सत्ता परिवर्तन हो चुका था, ब्रिटिश की जगह पर इंडियन शासक आ गए थे। और ऐसा अब जो जो लड़ाई पहले देशभक्ति थी, अंग्रेजों के खिलाफ जो लड़ाई थी, अब वो लड़ाई देशद्रोह में तब्दील हो सकती थी, क्योंकि आप सरकार से लड़ रहे थे, आप राज्य पर आरोप लगा रहे थे। charu majumdar को उन्नीस सौ अड़तालीस में जेल हुई और वहीं पर उनकी मुलाकात हुई एक नए लड़के से जिसका नाम था kanu sanyal. kanu sanyal भी बहुत ही अग्रेसिव नेचर के युवक थे। उन्होंने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री विधान चंद्र रॉय को एक पार्टी में काले झंडे दिखाए थे और उनको जेल में डाल दिया गया था। ताज्जुब की बात यह है कि कुछ वर्षों पहले कुछ वर्षों पहले अंग्रेजी सरकार को काले झंडे दिखाने के लिए लोगों को जेल में डाला जाता था और आज़ादी के बाद इस नए लड़के को भी जेल में डाल दिया गया काले झंडे दिखाने के लिए। लेकिन ये बहुत महंगा पड़ा। दोनों लड़कों का जो मिलन हुआ, दोनों एक दूसरे से मिले, दोनों ने एक दूसरे की idelogy समझी, दोनों ने किसानों के बारे में बात की, दोनों ने अपनी लड़ाई के बारे में बात की और ये उनका, उनकी दोस्ती बढ़ती चली गई। उन्नीस सौ बावन में कानू ने भी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी सीपीआई ज्वाइन कर लिया। ये kanu sanyal की बहुत बाद की तस्वीर है दो हज़ार नौ की। दोनों लोग काम करते रहे, फिर सीपीआई टूट गई, दो धड़ों में टूटी। चारू और कानू ने सीपीआई मार्क्सिस्ट ज्वाइन कर ली और इसके बाद इस, इस पार्टी का मकसद था आर्म्ड रिवॉल्यूशन करना। हथियार के दम पर ये चीज़ें, हथियार के दम पर ये लोग क्रांति करना चाहते थे, लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं रहा। हथियार मिलते थे, हथियार मंगाए जाते थे, लेकिन कम्युनिस्ट पार्टी का जो दूसरा धड़ा था, जो सत्ता में आता जाता रहता था, वो उस चीज़ से नाखुश था। उन्नीस सौ पैंसठ में चारू अपने हिस्टोरिक एट डॉक्यूमेंट्स के साथ आए। इसमें ऐसा कहा गया कि चीन का जो माओ जेडोंग, जो कि वहाँ के तानाशाह कहें या नेता कहें, जो कि सीपीआई के नेता थे, उनको अपना आइडियल मानते थे। माओ का भी ऐसा मानना था कि बंदूक की नाल से ही ताकत निकलती है, ऐसा ही कुछ स्टेटमेंट उन्होंने दिया था। वो गांधी के सत्याग्रह या इन चीज़ों में यकीन नहीं रखते थे, वो हथियार के दम पर हर चीज़ छीनना चाहते थे। charu majumdar और kanu sanyal को भी ये बात बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गई।
भारत सरकार के खिलाफ इन्होंने जंग लड़ने का ऐलान किया। उन्नीस सौ सड़सठ में charu majumdar को इस पार्टी से भी निकाल दिया गया, क्योंकि चारू ने खुलेआम कहा था कि अब हथियार छीने जाएंगे और जमींदारों का सर कलम किया जाएगा। वक्त बिल्कुल सही है। और ये सारी चीज़ें हो रही थी naxalbadi में। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले में ये naxalbadi है। आज भी वहाँ पर महानंदा पारा रोड है। आज भी अगर कोई वहाँ जाए और पूछे कि charu majumdar का घर कहाँ है, तो लोग ऐसा लोग कहते हैं कि लोग मुंह से नहीं बताते, इशारा कर देते हैं कि चारू का घर वहाँ है, क्योंकि आज भी वहाँ पर एक बटालियन रहती है सीआरपीएफ की। तो चारू का ऐसा मानना था कि ये वक्त आ गया है कि हम आंदोलन शुरू करें। तो जिस आंदोलन को बाद में Naxalism कहा गया, तो वही चारू हुए Naxalism के पिता और kanu sanyal हुए पहले naxal. अगर किसी से कहा जाए कि भारत में पहला naxal कौन हुआ था, तो kanu sanyal का ही नाम आएगा। ये वो दौर था जब शहरी लोग गांव के किसानों के लिए लड़ाई लड़ते थे और लोगों को समझ में नहीं आता था कि ये शहरी लड़के पढ़ाई छोड़ छोड़कर हथियार लेकर क्यों लड़ रहे हैं किसानों के लिए। ये वो दौर था कि जब कलकत्ता के लोग इन लड़कों के बारे में पुलिस को नहीं बताते थे। ये काफ़ी ताजुब की बात थी, क्योंकि कलकत्ता उस समय का बम्बई था। कलकत्ता उस समय बहुत आगे था। ऐसा माना जाता था कि ब्रिटिश काल में कलकत्ता जिन ऊंचाइयों पर पहुंचा था, भारत के बाकी शहर बहुत ही पीछे थे। अप्रैल, अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ में एक घटना हुई। एक भिगुल नाम का किसान था, उसके पास जमीन नहीं थी। वो ईश्वर तिर्की की जमीन जोतता था, उसको पैसा बहुत कम मिलता था। एक दिन ईश्वर ने अपनी जमीन से उसे बेदखल कर दिया, कह दिया कि अब आपको नहीं जोतना है। भिगुल ने शिकायत की, जहां शिकायत की वहां के नेता थे kanu sanyal. उन्होंने कानू को घेरा, लेकिन सॉरी कानू ने ईश्वर तिर्की को घेरा, लेकिन तिर्की के कांग्रेस में, अ, संपर्क थे, उसके कांटेक्ट थे। उसको बचाने के लिए ऐसा कहा जाता है कि दिल्ली से सीआरपीएफ की बटालियन भेजी गई थी। इसमें मज़ेदार बात कहें या दुर्भाग्य कहें या सौभाग्य कहें, जिस हिसाब से, अ, अ, Naxalism का या लेफ्ट आंदोलन का की बढ़ोतरी हुई है, उन्नति हुई है, लगभग उसी दौर में सीआरपीएफ भी इंडिया में बनी थी। उन्नीस सौ उनतालीस में सीआरपीएफ बनी थी। उस, उस समय उसका नाम सीआरपी हुआ करता था। आज़ादी के बाद इसका नाम सीआरपीएफ कर दिया गया था। ये आर्मी की तरह नहीं होती है, ये लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए होती है, रिजर्व फोर्स है, ये पुलिस की मदद करने के लिए आती है। हाँ, तो वहाँ की कहानी में ईश्वर तिर्की बच गए और kanu sanyal का ये प्लान फेल हो गया। लेकिन कानू अपने लोगों को दुखी नहीं करना चाहते थे, नहीं वो ये दिखाना चाहते थे कि हम लोग हार चुके हैं। एक दूसरे ज़मींदार थे नगेन रॉय चौधरी, वो इतने खुशकिस्मत नहीं निकले, उनके इतने कांटेक्ट भी नहीं थे, उनके लिए पुलिस नहीं आ पाई। और फिर kanu sanyal के ऑर्डर पर नगेन का सर कलम कर दिया गया। सर कलम करने के लिए बड़ा जिगर चाहिए होता है, बड़ी ताकत चाहिए होती है। इसके लिए बुलाया गया एक छः फीट पाँच इंच के लड़के को, उसका नाम था जंगल संथाल। जंगल संथाल दूसरे सबसे बड़े naxal बने, नक्सलवादियों के तीसरे सबसे बड़े नेता चारू और कानू के बाद। इस घटना के बाद जमींदारों के मन में काफ़ी खौफ पैदा हो गया। वो सारे के सारे सरकार के पास गए। उस समय बंगाल के होम मिनिस्टर हुआ करते थे ज्योति बासु, जो कि बाद में 25 साल से ज़्यादा वक्त तक पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री रहे। सरकार ने जो तरीका इस्तेमाल किया, जो अख्तियार किया, वो ब्रिटिश या कॉलोनियल सरकारें किया करती थीं। जो भी उनके खिलाफ आंदोलन करता या जो उनसे नाखुश रहता था तो उनको हर डिसेंट को दबाने की कोशिश की जाती थी ताकत से। वो ये नहीं समझ पाते थे कि हम बातें भी कर सकते हैं, जबकि सच्चाई ये थी कि जो लोकल लेवल पर जो नेता होते थे, वो अपने अपने वोट के हिसाब से नक्सली या जो भी ग्रुप होते हैं, उनके साथ मिल जाते थे। ऐसा ही पश्चिम बंगाल में भी हुआ। उस समय किसानों को सरकार ने टेररिस्ट का टैग दे दिए, दे दिया, उनको आतंकवादी मान लिया। ठीक उसी अंदाज में जैसे ब्रिटिश सरकार ने एक समय पर आज़ादी के लिए लड़ने वाले भगत सिंह या उन लोगों को टेररिस्ट का टैग दे दिया था, आतंकवादी बता दिया था। इसके बाद क्या हुआ कि एक और बहुत बड़ी घटना हुई। नक्सलवादियों ने एक शांति नाम की औरत को अपना सेनापति बनाया था। शांति की लीडरशिप में किसानों का एक ग्रुप जमींदारों से ज़मीन छीनने जा रहा था। नक्सलवादियों का ये मानना था कि ज़मीनें छीनकर हम बांट देंगे लोगों में, क्योंकि आज़ादी के बाद भी जो भूमि सुधार हुए थे उसमें किसानों को ज़मीन ज़्यादा नहीं मिली थी। तो इस ग्रुप की पुलिस से भिड़ंत हुई। इस भिड़ंत में एक इंस्पेक्टर की हत्या हो गई। इसमें दो कहानियाँ गढ़ी गईं। एक कहानी गढ़ी गई कि नक्सलवादी ये तय करके आए थे कि हमें पुलिस को मारना ही मारना है। दूसरी कहानी है जो शांति बताती है, शांति अभी भी जीवित है। शांति कहती हैं कि भीड़ में उन्होंने देखा कि पुलिस इंस्पेक्टर सोनम वांगदी ने एक प्रेग्नेंट औरत को लात से मारा। बाद में वो औरत मर गई थी, इसलिए शांति ने उस इंस्पेक्टर सोनम को मारने का ऑर्डर दिया था। इसके जवाब में पुलिस ने अगले दिन 11 लोगों को मारा, जिनमें 9 औरतें और दो बच्चे शामिल थे। इस घटना ने naxal आंदोलन की दशा दिशा बदल दी। अब ये वो नहीं रह गया था जो पहले था। अब बातें नहीं होती थी। अब ये तय हुआ कि सबको मारा जाएगा। चीन भी इस मौके की तलाश में था। ऐसा कहा जाता है कि चीन नक्सलवादियों को हथियार मुहैया कराता था। सरकार ऐसा मानती है। kanu sanyal ने ये डिक्लेयर किया एक पब्लिक मीटिंग में कि naxalbadi को आज़ाद करने के अलावा अब कोई दूसरा रास्ता नहीं है। एक झटके में कई ज़मींदार मार दिए गए। यह तय किया गया कि देश के बाकी राज्यों में भी ज़मींदारों को नहीं छोड़ा गया। ऐसा कहा जाता है कि उन्नीस सौ अड़सठ में नक्सलवादी नेता kanu sanyal, चारू, ये लोग चीन से मिल, चीन में माओ से मिलने भी गए थे। ये माओ की तस्वीर है, तस्वीर नहीं, मूर्ति है 120 फुट की मूर्ति है। ये माओ का दौर था जब चीन में एक ही रंग के कपड़े पहने जाते थे। माओ ऐसे तानाशाह थे जिन्होंने अपने यहाँ लोगों का कपड़ा पहनना मुहाल कर दिया था। उस वक्त में चीन के युवाओं की यही ख्वाहिश रहती थी कि किसी तरह से हमें कलर्ड कपड़े मिल जाएं तो हम पहन लें। वो स्मगल करके कपड़े मंगवाते थे, शीशे के सामने पहनते थे और फिर पैक करके रख देते थे। ये वो दौर था चीन का। और माओ खुद को किसानों का नेता बताते थे। charu majumdar माओ से भी सहमत नहीं थे, उनको सब कुछ जल्दी चाहिए था, वो सब कुछ बदल देना चाहते थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में अप्रैल में उन्होंने लंबी मीटिंग की, आज से ठीक 48 साल पहले नई पार्टी बनाई, C P I M L, M L यानी मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट। ये सबसे एक हाथ ऊपर था, वो लेफ्ट क्रांति के जनक लेनिन और मार्क्स दोनों के नाम पर। चारू ने इसको कहा वॉर ऑफ एनहाइलेशन, मतलब कंप्लीट डिस्ट्रक्शन, सबको खत्म कर देना है। सरकार भी चुप नहीं बैठी, चारू को मजबूरन अंडरग्राउंड होना पड़ा, क्योंकि आइडियोलॉजी तो बहुत स्ट्रांग थी, बातें बहुत ज़्यादा थीं, लेकिन हथियार लेकर सत्ता से लड़ना आसान नहीं होता है। वो भी वो सत्ता जो कि एक स्वतंत्रता संग्राम लड़के पाई गई थी। जेल में कानू का दिल बदल गया, Naxalism से उनका इश्क खत्म हुआ, उनको समझ में आने लगा कि हमारी पार्टी में क्या कमियां हैं, क्योंकि अभी तक वो एक ही धारा में बह रहे थे। वहाँ पर उन्हें कई लोगों से मिलने का मौका मिला, पुलिस की दिक्कतें उनको देखने को मिली, अपराधियों के बारे में पता चला, उन्हें समझ में आया कि ये जो हम कर रहे हैं वो आसान नहीं होता है, वो काफ़ी भटका हुआ भी होता है, सुनने में सही लग सकता है लेकिन कई बार ये सही नहीं भी होता है। एक इसका दूसरा तरीका भी होता है जनतंत्र के साथ जाने का, वोटिंग के साथ जाने का। ये बात उनको समझ में आ गई। लेकिन चारू अपने इरादों के पक्के थे। चारू उस वक्त पर हीरो माने जाते थे, पढ़े लिखे लोगों के भी हीरो माने जाते थे, लोग युवा उनको अपना आदर्श मानते थे, सारे लोग चारू बनना चाहते थे। 1977 में kanu sanyal ने पार्टी को अलविदा कह दिया और यहीं पर naxalbadi मूवमेंट को बहुत बड़ा धक्का लगा, क्योंकि कानू जो दूसरे नंबर के नेता माने जाते थे, उन्होंने अपनी पार्टी पर ही आरोप लगाकर पार्टी को छोड़ा था। कानू इसके बाद भी अलग पार्टी बनाकर काम करते रहे, पहले की तरह नहीं थे। बाद में एक खबर छपी 2006 में कि कानू, बूढ़े कानू ट्रेन, ट्रेन में जा रहे थे और डकैतों से भिड़ पड़े। डकैतों ने वहाँ डकैती डाली थी और चाकू लगने के बाद भी कानू उनसे लड़ते रहे। 2010 में कानू ने फांसी लगा ली थी, कानू ने आत्महत्या कर ली थी।
बांग्लादेश की लड़ाई के बाद भारत सरकार नक्सलवादी आंदोलन के पीछे पड़ गई। 1972 में charu majumdar इंडिया के मोस्ट वांटेड मैन थे। ये लाल बाजार पुलिस स्टेशन है, यहाँ की पुलिस उनको दिन रात दिन रात खोजती रहती थी। फिर एक बार क्या हुआ कि चारू के एक नज़दीकी उन पुलिस के हत्थे चढ़ गए। उनको इतना टॉर्चर किया गया कि उन्होंने वो बर्दाश्त नहीं कर पाए और चारू के बारे में सब कुछ बता दिया। 16 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को चारू को गिरफ्तार कर लिया गया। इसी लाल बाजार लॉकअप में 10 दिन की पुलिस कस्टडी में उनको रखा गया। कोई केस दर्ज नहीं हुआ, कोई मुकदमा नहीं चला, चारू से किसी को मिलने नहीं दिया गया, नहीं उनको कोई वकील करने दिया गया, किसी भी कोर्ट में उनकी पेशी नहीं हुई। पुलिस ने चारू को इतना टॉर्चर किया, इतना टॉर्चर किया कि कहा जाता है कि उनकी चीखें थाने के बाहर गूंजती रहती थीं। किसी को पता नहीं चला कि क्या हुआ, लेकिन फिर एक दिन पता चला कि charu majumdar की मौत हो गई इस लाल बाजार थाने में। और इसी का इस्तेमाल किया नक्सलियों ने। शांति अभी भी जिंदा है, वो बताती हैं कि चारू की मौत के साथ ही नक्सली आंदोलन बदल चुका था, ख़त्म हो चुका था। ऐसे लोग आ चुके थे जिनके कोई आदर्श नहीं थे। charu majumdar के आदर्श से बहुत कम लोगों का मैच हो पाता है। उनके तरीके गलत हो सकते हैं, लेकिन लोग ऐसा मानते हैं कि उनके इरादे गलत नहीं थे। बाद में इस आंदोलन में ऐसे लोग आ गए जिनके इरादे भी गलत थे और तरीके भी गलत थे, जिसका नतीजा हमने अभी सुकमा में देखा। इससे पहले हम बहुत बार देख चुके हैं, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह कई बार बता चुके हैं कि नक्सलवाद देश के लिए सबसे बड़ा खतरा है।
ऋषभ, जो तुमने ये पूरी मुझे कहानी charu majumdar, kanu sanyal, जंगल संथाल की सुनाई, उसमें जो शुरुआत है वो ज़मींदारों के खिलाफ है, लेकिन अब जो हम देखते हैं वो सत्ता संघर्ष है। तो ये कैसे, मतलब एक पूरा मूवमेंट ज़मींदारों के खिलाफ था और अब वो सत्ता संघर्ष में तब्दील हो गया है, तो ये कहानी कैसे बदली, इसके बारे में थोड़ा सा आप अगर।
इन तीनों के ख, ख, मतलब इस आंदोलन के ख़त्म होने के बाद कानून ने तो छोड़ ही दिया था, चारू मारे गए और 1981 में जंगल संथाल भी मर गए। वो शराबी हो गए थे अपने आखिरी दिनों में, उनका किसी पार्टी किसी राजनीति से कोई लेना देना नहीं था। इस बीच में ऐसे लोग आ गए जिन्होंने राजनीति, टेररिज्म, कैपिटलिज्म तीनों चारों चीज़ों को मिलाकर एक नए किस्म का आंदोलन खड़ा कर लिया। उनको पैसे की उगाही की भी ज़रूरत थी, साथ ही सत्ता से लड़ते रहने की भी ज़रूरत थी और इसमें मदद करने में परोक्ष रूप से ऐसा माना जाता है कि सत्ता पक्ष के भी या विपक्ष के लोगों ने इनकी मदद की। कोई इनको ख़त्म होने देना भी नहीं चाहता था, कोई इनको पूरी तरह से मारने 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 देना भी नहीं चाहता था। जबकि हम देखेंगे कि पंजाब में जो एक आतंकवादी घटनाएँ हुई जिसमें कि धर्म का और राजनीति का दोनों का एंगल था, इसके बावजूद पंजाब में इसको कंट्रोल कर लिया गया था केपीएस गिल के नेतृत्व में। वहाँ पर वहाँ पर भारत सरकार को सफलता मिली थी और शायद ये ऐसी सफलता थी जिसके आधार पर भारत सरकार ये कह सकती है कि हम किसी भी तरीके की आंतरिक आंतरिक इंसर्जेंसी से निपटने में सक्षम है। वो एक बहुत बड़ा उदाहरण है। केपीएस गिल ने बाद बाद में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री रमन सिंह को एक लिस्ट भी तैयार करके दी थी माओवादियों से निपटने के लिए। ये नहीं पता कि उसका क्या हुआ। ये चीज़ हो सकती थी, लेकिन धीरे धीरे चीज़ें इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं कि नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ ईस्ट से लेकर बिहार, यूपी नॉर्थ के इन राज्यों में, महाराष्ट्र से लेकर आंध्र प्रदेश तक नक्सलवाद की जड़ें फैली हुई हैं। अब इसके लिए नक्सलवाद शब्द इस्तेमाल करना सही नहीं रहेगा, क्योंकि ये उग्रवाद का रूप ले चुका है। नक्सलवाद तो कब का ख़त्म हो चुका है।
ऐसा ही एक आंदोलन जो माओवाद के नाम से पाकिस्तान में पनप रहा था, उसके बारे में हमें विनय बताएंगे। विनय।
नहीं, ये मतलब सिर्फ पाकिस्तान या भारत या इस किस्म की बात नहीं है। सड़सठ के दौर में जब चाइना में कल्चरल रेवोल्यूशन हुआ तो एक पूरे दुनिया का जो लेफ्ट था उसके अंदर एक रोमांटिसिज्म पैदा हुआ आर्म्ड स्ट्रगल को लेके, हथियारबंद संघर्ष को लेके। और वो रोमांटिसिज्म है वो आपको कई जगहों पे दिखेगा। सिर्फ ये भारत, दक्षिण एशियाई जो सब कॉन्टिनेंट है, इसके अलावा आपको ये मतलब लैटिन अमेरिका में भी आप पेरू के, चिली के, क्यूबा के उदाहरण देख सकते हैं। आप युगांड, आप यहाँ पे अफ्रीका में ऐसे उदाहरण देख सकते हैं जब बुर्किना फासो में इनका उरूज होता है थॉमस संकारा का। पूरे दुनिया में इस किस्म के आंदोलन जो हैं, हथियारबंद तरीके से संघर्ष के जो आंदोलन हैं, वो खड़े हो रहे थे। अच्छा, नॉर्थ वेस्ट जो फ्रंटियर प्रोविंस है पाकिस्तान का, वो दरअसल एक कबीलाई इलाका है। उस कबीलाई इलाके की खास बात यह है कि वो ऐतिहासिक रूप से हथियारबंद रहा है, अभी से नहीं, मतलब सदियों से। जब तलवारें थी तो तलवारें, जब तीर थे तो तीर, भाले, और इसके अलावा जब बंदूकें आई तो उन लोगों ने बंदूकों को अपना लिया। वहाँ के समाज में हथियार जो हैं आपके साथ मतलब वैसे ही हैं, सहज हैं जैसे इंसान सहज हैं। और दूसरी बात यह है कि ऐसे इलाकों में, कबीलाई समाजों में जमींदारी का होना बहुत स्वाभाविक है। तो बड़े जमींदार थे, गन्ने बोए जाते थे, खेत मजदूरों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। तो इस वजह से तो स्वाभाविक सी बात है कि सामंती जो अत्याचार है, जो फ्यूडल रिप्रेशन है, वो ऐसे समाजों में होना बहुत स्वाभाविक सी चीज़ है। तो उसके खिलाफ जो है इस किस्म का एक आंदोलन खड़ा हुआ और अभी भी कुछ हिस्सों में चल रहा है, लेकिन वो वहाँ पे इतना रेलेवेंट नहीं रहा है जितना कि भारतीय परिप्रेक्ष्य में हम नक्सल आंदोलन को देखते हैं। तो कहानी की शुरुआत जो है वो होती है, एक पार्टी थी वहाँ पे, Awami workers party, national Awami party, NAP. अच्छा, एनएपी जो थी उसके जो प्रमुख नेता थे उसमें खान वली खान भी हुआ करते थे। खान वली खान कौन थे? खान वली खान जो थे वो बचा खान के बेटे थे।
बादशाह खान की यूनिवर्सिटी जो
बचा खान यूनिवर्सिटी जिसमें अभी मशाल खान का को नास्तिक बता के मार दिया गया, वो भी एक कम्युनिस्ट है।
जी।
मतलब ये मतलब एक उसकी बात है कि मतलब ये कॉन्सिडेंट है कि हम नक्सलवाद पे बात कर रहे हैं, मतलब रेडिकल मार्क्सिज्म पे बात कर रहे हैं, उसी दौरान मशाल खान और बच्चा खान से ये जो सारी चीज़ें जुड़ती हैं। अच्छा, बच्चा खान या खान अब्दुल गफ्फार खान जिनको सीमांत गांधी कहा जाता है, वो उनकी लेगेसी ये थी पाकिस्तान में कि उन्होंने एक सेकुलर पाकिस्तान चाहा था। आज़ादी के बाद उन्होंने ये कहा था कि गांधी ने मेरे पीठ पे छुरा भोंका और पार्टीशन को स्वीकार कर लिया। उनकी लेगेसी से उनके बच्चे निकल के आए खान वली खान, और ये नेशनल अवामी पार्टी बनी थी ढाका में। दरअसल ये लेफ्ट लेफ्टिस्ट जो आ, लोग थे उन्होंने एक, एक इस किस्म की पार्टी तैयार की थी, और ये पार्टी जो है वो पार्टी, उस पार्टी का पहला पहला बिखराव हुआ क्योंकि इन इनके अंदर जो है विचारधारा के संघर्ष हुए, तो नेशनल अवामी पार्टी वली खान बनी। इसी वली खान पार्टी, वली खान वाले फैक्शन में से एक लीडर निकला और उसने पहली मई, जो मजदूर दिवस होता है, उस पहली मई 1968 को एक अपनी नई पार्टी बनाई, मजदूर किसान पार्टी। 1970 में पंजाब में काम कर रहे माओवादी फैक्शन, जिसके लीडर हुआ करते थे मेजर इशाक मोहम्मद, 1970 में वो भी इनमें मर्ज हो जाते हैं और इनका जो मास बेस है वो और बढ़ जाता है। तो इन लोगों ने सबसे पहले हस्तनगर और ये जो चारसद्दा जो डिस्ट्रिक्ट है नॉर्थ वेस्ट इसकी फ्रंटियर प्रोविंस की, वहाँ पे अपना काम शुरू किया। और ये कमाल की बात है कि 1971 की जुलाई का महीना था और एक जगह पड़ती है चारसद्दा के पास में ही, और उस जगह का नाम मैं अभी दरअसल भूल रहा हूँ, मंदानी। अच्छा, मंदानी जो है उसका पख्तों पख्तों में जो मतलब होता है वो मतलब होता है कि बंजर जमीन। और इसके भी पीछे भी किंवदंती है कि वहाँ पे एक बार जो है बहुत पुराने समय में 50 किलो गेहूं जो है वो छितराया गया था और 5 किलो कल्टीवेशन कुल निकला था। हालांकि वो बहुत उपजाऊ जमीन है। तो वहाँ पे आम, वहाँ पे 1500 के लगभग पुलिस वाले, मतलब जो हेवीली आर्म्ड थे, और ये प्रेजेंटरी जो मार्क्सिस्ट गुरिल्ला थे वो आमने सामने थे। वो 1971 का ही दौर था जिस समय तनाव चल रहा था बांग्लादेश की सीमा पर, और उसी दौर में यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में भी इस किस्म के आंदोलन जो है खड़े हो रहे थे। तो इस आंदोलन का इस जो ये क्लैश था इसका अंत जो हुआ वो अंत हुआ जाके कि 20 जो किसान और जो इनके पार्टी काडर्स हैं वो मारे गए। लेकिन हस्तनगर और उसके आसपास का एरिया खासतौर पे चारसद्दा में अभी भी इनका बहुत मजबूत पकड़ उन, उनकी बनी हुई है। इसके अलावा सिंध के सिंध का भी कुछ एरिया है जिन और पंजाब के कुछ छिटपुट एरिया हैं जहाँ पे इनका प्रेजेंस अभी देखा जा सकता है। तो इनका कोई इतना बड़ा सिग्निफिकेंस जो है वो पाकिस्तान की राजनीति में रहा नहीं, लेकिन फिर भी ये आंदोलन इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि खास तौर पे खैबर खैबर पख्तूनख्वा और जैसे उस वैसे कबीलाई इलाकों में जहाँ पे इस्लामिक रेडिकलिज्म जो है वो अपने चरम पर है और पेट्रियार्कल सोसाइटी है और इस तरीके की सोसाइटी में और इस तरीके के आंदोलन जो है वो वो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं, एक एक किस्म के प्रोग्रेसिव है, यहाँ पे औरतें भी हथियारबंद हैं, मर्द भी हथियारबंद हैं, एजुकेशन का लेवल अच्छा है इन एरियाज में खास तौर पे। और हालांकि अब ये सिमटने की कगार पर है और इनका अब कोई खास प्रेजेंस रहा नहीं है, लेकिन एक एक माओवादी आंदोलन की हिस्ट्री जो है वो पाकिस्तान में भी रही है।